नमस्कार हिडलेंग सिंडा के हिंदी बुलिटिन में आपका स्वागत है नहीं हूं अश्वनिकुमार कश्मी में हूरियत नेताओं ने आज फिर से एक भारत विरोधी रैली निकाले और भारते सेनाओं के रवईये पर सवाल उठाते हुए संयुक्त राष्ट के दफ्तर में ग्यापन सौपा हलंकि भार सरकार द्वारा पूरी रैली के साथ संयुक्त राष्ट के दफ्तर पर जाने में प्रद्वन लगाने के विरोध में पुरियत नेताओं ने इस रैली को आदे में रोक कर अकेले ही अपना ग्यापन सौपा इस प्रदान मंत्री मनमौन सिंग ने आज फिर से सभी वर्गों और समुझायों के लोगों से शांती बनाय रखने की अपील की है गौतलवेगी कई राजनितिक बैटकों की बावजूद सरकार अभी तक इस मसले पर कोई हल निकाले में नाकामियाब रही है महीं दूसरों जारकन में कूर्सी की लड़ाई और वियूरस्ती जा रही है कर जारकन मुक्ती मोचा के कॉंग्रेस से समर्थन वापसी के बाद सरकार अल्पमत में आ गई है हारांगी प्रदेश के मुक्यमंतरी मदू कोडा ने अपना इस्तीफा देने से इंकार कर दिया है जिसके चलते हाट प्रदेश के राजिपाल सहीद सिप्ते रजी ने कोडा को सम्मन जारी किया है गौतलवेटी शीबु सोरेन के मुख्यमंदरी पत पर वापस आने की जिद के बाद कॉंग्रेस में साफ कर दिया था कि अगर वे सरकार में शामिल बाकी नौ निर्दर्य विधायकों का समर्थन पाने में कामयाब हो जाते हैं तो इस बात पर कॉंग्रेस को कोई अपती नहीं पर सोरेन के लिए नौ विधायकों को ॅपने पक्ष में मनाना काफी मुशक्ल है घुलालबक तेक चछोटे से ब्रेकर बेगर वाप के एंग कुछ और कभ़रें ब्रेक के बाड़ आपका फिर से स्वागत है भारत शुलंगा इस पांच एक दिवसी मैचों की श्रिंगला का पहला मैच अध भारत आच प्रिक्टों से हार गया आसुवे टॉस जीते वे भारत ने पहले बल्लेबासी का फैसला किया भारत की शुरुआत बेहदी खराब रही और शुरू महीं भारत ने एक के बाद एक विकेट गवा दिये गंभीर रहना कोली के बाद यूवराज रोई शर्म और धोनी भी भारति पारी को नहीं समाल पाए और भारत केवल 147 उपल और आउट हो गया जवाब में शुलंगा ने चोटा सा लक्षे मागर 34 ओवरों में मैंडिस ने तीन दिन विगर लिए जबकि जयवर्थने ने एकसाट और कपू गडेडा ने 44 रण मनाए मैंडिस को मैं आप दे मैच होना गया तो यह दो थी आभी तक कि कुछ बड़ी खबरे पर बाकी खबरों क्लेब ममानी वेबसाइट हेडलाइनसिंदे.com पर लोग इन कर सकते हैं नमस्कार